हेलो नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम करने वाले हैं दिल्ली judiciary एग्जामिनेशन के MCQ question solve most important IPC के, ठीक है। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, two components of crime are, crime के टू कंपोनेंट्स होते हैं, कौन से हैं इनमें से, ठीक है। ऑप्शन दे रखे हैं यहाँ पे, इसका आंसर हो जाएगा मेंस रिया और एक्टस रिया, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मेंस रिया एक्टस रिया, ठीक है। इसका ए इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ranbir Penal Code applicable in the state of Jammu Kashmir was repealed by Indian Penal Code, ठीक है। देखो भाई, जम्मू कश्मीर में पहले रणबीर पीनल कोड चलती थी, ठीक है। जब से जो है धारा तीन सौ, आर्टिकल थ्री सेवेंटी को अमेंडमेंट किया गया है, तब से क्या है वहाँ पे क्या अब रिप्लेस किया गया है, अब इसका आंसर बी हो जाएगा। वहाँ पे जो है जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 को है एप्लीकेबल किया गया है, ठीक है। इसका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, which one of the following section of IPC define intra territorial jurisdiction, ठीक है। देखो एक होता है इंट्रा टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन, एक होता है एक्स्ट्रा, ठीक है। एक्स्ट्रा मतलब इंट्रा का मतलब होता है इंडिया के अंदर जो भी क्राइम होते हैं उसके बारे में है, और इंडिया से बाहर जो क्राइम करके आता है उसके बारे में बताया गया है। तो यहाँ पे इंट्रा टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन है जो है सेक्शन टू के अंदर बताया गया है, ठीक है। आईपीसी के सेक्शन टू के अंदर बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, an Indian citizen murders a French citizen in Paris, ठीक है। एक इंडियन सिटीजन होता है वो मर्डर कर देता है फ्रेंच के अंदर, ठीक है, और वो एब्सकॉन्ड्स मतलब वो भाग जाता है। He found in Indian police in Mumbai, वो मुंबई में पाया जाता है, ठीक है। अब मुंबई में पाया जाता है तो उसके लिए क्या होगा, ठीक है। अब उसके लिए मैं आपको तो अगर मुंबई में मिला है तो उसके, उसके अंदर जो प्रोसिक्यूट, जो प्रोसिक्यूशन जो चलाया जाएगा, ठीक है, जो भी उस पर कार्रवाई की जाएगी वो मुंबई में ही की जाएगी। कहाँ पे? मुंबई में। सी इसका आंसर हो जाएगा, ओके, मुंबई में मिला है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, point out correct statement. Correct statement क्या है इनमें से? देखो क्राइम क्या है, क्राइम is necessarily, ठीक है, crime necessarily an anti social act होता है। क्या होता है? Anti social act, okay. B इसका आंसर हो जाएगा anti social act, okay. Next question है यहाँ पे, A who is a citizen of India commits a murder in England. A जो है इंडिया का बंदा है और वो मर्डर कहाँ कर देता है? इंग्लैंड में मर्डर कर देता है, और ही फाउंड्स इन इंदौर, वो इंदौर में किया जाता है, उसको अरेस्ट किया जाता है। अब उसका जो ट्रायल है वो कहाँ पे किया जाएगा, ठीक है, उसका जो है जो ट्रायल जो किया जाएगा वो इंदौर में ही किया जाएगा, जहाँ पे वो पाया गया है। कहाँ पे पाया गया है? इसका सी इसका आंसर है at Indore where he was found, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, Indian Penal Code nine eighty sixty came into enforcement on, ठीक है, एनफोर्समेंट, एनफोर्समेंट की जो डेट है वो कब है, मतलब उस पर साइन कब किए गए थे। ओके, इसका आंसर सी हो जाएगा सिक्स अक्टूबर एट्टी सिक्सटी, ठीक है, छः अक्टूबर 1860 को एनफोर्समेंट किया गया था, ठीक है, और एक जनवरी अठारह सौ बासठ को उसको लागू कर दिया गया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, A is a national champion of swimming in pond, ठीक है, ए जो है एक नेशनल चैंपियन है स्विमिंग में, तैरने में, ठीक है, he could have saved the child, ठीक है, वो क्या है उस बच्चे को बचा सकता था जो वहाँ पे, जो बच्चा वहाँ पे जो है ड्राउंड, जो, जो डूब रहा था, ठीक है, एक बच्चा है वो डूब रहा था पानी में और ए ने उसको नहीं बचाया, क्या जो है वो गिल्टी माना जाएगा? इसमें होगा नो ऑफेंस, ठीक है, नो ऑफेंस है इसमें, बीस का आंसर हो जाएगा, कोई गिल्टी नहीं माना जाएगा। Next question, common intention applies, common intention कहाँ पे अप्लाई होता है? कॉमन इंटेंशन आपको पता ही होगा सेक्शन 34 से रिलेटेड है, सेक्शन 34 का ही है, और जो अप्लाई किया जाता है वो इसका आंसर बी हो जाएगा, प्री अरेंज्ड प्लानिंग, ठीक है, प्री अरेंज्ड प्लानिंग जो हो जाती है वो कॉमन इंटेंशन में होती है। और एक और क्वेश्चन है यहाँ पे, कॉमन इंटेंशन का मतलब होता है, इसका आंसर सी है, sharing of intention by all person, ठीक है, प्री अरेंज्ड और बाकी sharing of intention by all person, सभी पर्सन के द्वारा जो शेयरिंग की जाती है वो सब जो है कॉमन इंटेंशन में होता है। ओके, मतलब क्राइम में ही चार बंदों ने मिलकर क्राइम करा है ना, और सबका ही इक्वल लाइबिलिटी मानी जाएगी। Next question, in which case Supreme Court held that common intention may develop on the spot also. Supreme Court के कौन से केस में कहा गया है कि कॉमन इंटेंशन को ऑन द स्पॉट जो है डेवलप किया जाए? यहाँ पे इसका आंसर बी इसका आंसर हो जाएगा, Rishi Dev Pandey versus state of Uttar Pradesh, ठीक है, बी इसका आंसर हो जाएगा, इसका केस है Rishi Dev Pandey versus state of Uttar Pradesh. Okay, next question यहाँ पे, in executing a sentence of solitary confinement, ठीक है, सोलिटरी कन्फाइनमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। In executing a sentence of solitary confinement such confinement shall in no case exceed how many days at time, ठीक है, एक बार में जो है सोलिटरी कन्फाइनमेंट जो दिया जाता है वो कितने दिन तक दे सकते हैं हम? इसका आंसर है फोर्टीन डेज। ओके, बी इसका आंसर हो जाएगा, फोर्टीन डेज तक ही हम दे सकते हैं। Next question, which of the following punishment can not be awarded under the Indian Penal Code, ठीक है, इंडियन पीनल कोड के अंदर जो पनिशमेंट है वो सेक्शन 53 में बताई गई है, वो भी पांच प्रकार की पनिशमेंट है और उसमें से कौन सी नहीं है वो बतानी है। भाई डेथ है, ठीक है, फॉरफीचर प्रॉपर्टी है, अगर रिजोर्स इम्प्रिजनमेंट है, transportation of life for life नहीं है। ओके, इसका आंसर सी हो जाएगा, कौन सी जो है पनिशमेंट नहीं है, transportation of for life. Okay, next question, The protection against double jeopardy is contained in, the protection against double jeopardy is contained in कौन से सेक्शन में बात की गई है? इसका आंसर है सेक्शन 71। ओके, 71 के अंदर बात की गई है। Okay, next question, under IPC which one of the following section makes provision of solitary confinement. Solitary confinement कौन से सेक्शन में है? सेक्शन 73। सेक्शन 73 जो है इसका आंसर सी हो जाएगा, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट के बारे में बात की गई है। ओके, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट यहाँ पे बोला कि maximum limit of solitary confinement, solitary confinement का जो मैक्सिमम लिमिट है वो कितनी है? इसका आंसर सी है, 3 मंथ्स के लिए। कितने मंथ्स के लिए? 3 मंथ्स के लिए होती है। ओके, अगला है imprisonment in default of fine can not exceed. ठीक है, कोई भी डिफॉल्ट ऑफ फाइन होता है वो किससे ज़्यादा नहीं होता है? इसका आंसर है 1/4 of maximum term provided for the offence. कोई भी ऑफेंस होगा उसका 1/4 से ज़्यादा नहीं होता है। ओके, इसका आंसर ए इसका आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, तब मैक्सिम, ये मैक्सिम है, बहुत इंपॉर्टेंट मैक्सिम होती है, मैक्सिम तो बहुत ज़्यादा आती है उसके अंदर एग्जाम के अंदर। The maxim ignorantia facit excusat relates to, ठीक है, इग्नोरेंशिया फैसिट एक्सिक्यूसेट रिलेट्स टू कौन से सेक्शन से है? इग्नोरेंशिया फैसिट एक्सिक्यूसेट, इसका आंसर हो जाएगा बी, इसका आंसर है सेक्शन 76 से रिलेटेड है ये वाली maxim. Okay, next question, a hangman who hangs the prisoner in pursuant to the order of the court is exempted from criminal liability by virtue of. भाई जो हैंगमैन होता है वो फांसी लगा रहा है, ठीक है, फांसी दे रहा है उसको, भाई फांसी की सज़ा सुना दी गई है, है ना, आप उस फांसी की सज़ा दे रखी है। अब ए क्या है, अब बी को जो जल्लाद होता है वो फांसी देगा उसको, तो उसको कोई भी क्राइम नहीं माना जाएगा उसके लिए, तो एग्जेम्प्टेड है, ठीक है। वो कौन से सेक्शन में बताया गया? इसका आंसर बी हो जाएगा, सेक्शन 78, सेक्शन 78 में बताया गया है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सेक्शन 78 बी इसका आंसर है। Next question, which provision of Indian Penal Code says nothing is an offence which is done by a child under 7 years age. ठीक है, यहाँ पे बात की गई है कि nothing is an offence which is done by child under 7 years of age. ठीक है, कोई भी बच्चा 7 साल से नीचे का होता है उसको कोई क्राइम नहीं माना जाएगा। कौन से सेक्शन में बात की गई है? सेक्शन 82। ठीक है, सी इसका आंसर हो जाएगा section 82। Okay, next question, which one of the following section of Indian Penal Code is based on principle of doli incapax. Doli incapax जो है कौन से सेक्शन से रिलेटेड है? बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। ठीक है, कौन सेक्शन से? इसका आंसर है सेक्शन 82। ठीक है, सेक्शन 82 जो कि 7 ईयर से कम के बच्चे की बात करता है, डोली इन कैपेक्स जो है इसका मैक्सिमम मिलता है। Okay, next question, Section 87 of IPC is based on the legal maxim of, section 87 of IPC is based on the legal maxim of, कौन सी मैक्सिम जो है 87 से रिलेटेड है? इसका आंसर हो जाएगा वॉलेंटी नॉन फिट इंजूरिया, बी इसका आंसर हो जाएगा वॉलेंटी नॉन फिट इंजूरिया जो है इसका आंसर हो जाएगा। ओके, डोली इन कैपेक्स मैंने आपको बताया सेक्शन 82 से रिलेटेड है, और बाकी ये डी मिनिमिस नॉन क्यूरेट लैक्स है, ये सेक्शन 95 से रिलेटेड है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following section of Indian Penal Code provided that nothing is an offence which is done by a जज while acting judicially. ठीक है, मतलब कि ये बोल रहा है कि जज कोई भी कार्य कर रहा है judiciary में उसके लिए कोई ऑफेंस नहीं माना जाएगा। जो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर सेक्शन कौन सा है? सेक्शन 77। ओके, सेक्शन 77 है। Okay, which provision of Indian Penal Code nothing is an offence which is done by accident. कोई भी दुर्घटना होने पर, कोई भी एक्सीडेंट होने पर कोई ऑफेंस नहीं माना जाएगा, कौन से सेक्शन में बताया गया है? इसका आंसर हो जाएगा सेक्शन 80। ओके, सेक्शन 80। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि कोई लक्कड़हारा है, वो क्या है, लक्कड़ काट रहा है और उस जो जिससे वो काट रहा है एक्स से उससे लेके काट रहा है, ठीक है, उसकी फाल भाई जैसे हथौड़ा उससे काटता है, ठीक है, कुल्हाड़ी से काट रहा है, कुल्हाड़ी गिर जाती किसी के ऊपर और वो मर जाता है, तो उसमें उसको कोई दोष नहीं माना जाएगा क्योंकि वो एक अच्छे तरीके से कार्य कर रहा है, कोई इंटेंशन नहीं है, ठीक है, वो इसमें दुर्घटना में नहीं माना जाएगा। नेक्स्ट है एमसी नॉगटेन, ठीक है, M'Naghten case is related to which of the following section. M'Naghten case जो है कौन से सेक्शन से रिलेटेड है? ओके, इसका आंसर है सेक्शन 84। सेक्शन 84 से, से रिलेटेड है अनसाउंड माइंड, ठीक है, अनसाउंड माइंड से रिलेटेड है। Okay, next question most important question है, यहाँ पे पहले पढ़ लेते हैं। A is in a house, A is in a house which is on fire. A एक घर के अंदर है जिसमें आग लग रखी है, with Z a child, child Z जो है वो एक बच्चा है, ए और जेड है। People below hold out a blanket, people ने ब्लैंकेट रख रखी है, कंबल रख रखी है, और ए जो है ऊपर से छोड़ देता है, ठीक है भाई, ए ऊपर से छोड़ देता है, आग लग रखी है, और बच्चा जो है, बच्चे की मौत हो जाती है, बच्चा गिर के मर जाता है। अब इसमें क्या होगा, इसमें जो है ए ने कोई भी क्राइम नहीं किया है, ठीक है, इसका आंसर डी हो जाएगा, A has committed no offence, ठीक है, क्योंकि बच्चे ने जानबूझ के नहीं गिरा, क्योंकि वो ऑलरेडी आग लग चुकी है, उसमें जो है ब्लैंकेट के साथ नीचे लोग इकट्ठे हो रखे हैं, वो बच्चे ने उसने वहाँ से ऊपर से फेंका, ठीक है, बचाने के लिए था मगर नहीं बच पाया तो क्या करे, ठीक है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा, A has Committed no offence. Next question, maxim है de minimis non curat lex is related to which of the following section. De minimis non curat lex जो है सेक्शन 95 से रिलेटेड है। ओके, ये इसका आंसर हो जाएगा। Next question, Apple test. Apple test was evolved by court to जज the level of understanding in the case. अब एप्पल टेस्ट जो है कौन से उसके लिए किया जाता है, कौन से केस से रिलेटेड है अनसाउंड माइंड, ठीक है, पागलपन से जो रिलेटेड होता है अनसाउंड माइंड से, उसमें एप्पल टेस्ट किया जाता है। ओके, उबेरियमा फाइट्स का क्या मतलब है? उबेरिमा फाइट्स मीन्स, इसका आंसर क्या होगा? उबेरिमा फाइट्स मीन्स, इसका आंसर हो जाएगा तुम्हारा B, in utmost good faith, good faith में जो किया जाता है उसको कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट है de minimis non curat lex. De minimis non curat lex का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है लॉ वुड नॉट इग्नोर या law would not take action on small and trifling matter, ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा de minimis non curat lex का मतलब। अब जो है ये सेक्शन 95 से रिलेटेड है, वहीं से लिया गया है, और इसका मतलब क्या है कि कोई भी जो है लॉ कोई एक्शन नहीं लेगा स्मॉल एंड ट्रिफलिंग मैटर से, ठीक है, बहुत छोटे छोटे मामलों में कोई भी लॉ एक्शन नहीं लेगा, समझा देगा भाई ऐसा ऐसा मत करना है। आगे है X and Y both drank and began quarrelling. X और वाई आपस में लड़ रहे हैं और झगड़ा कर रहे हैं। X started beating dragging Y, X Y को मार रहा है और Y becomes unconscious, then X hits on the head of the Y with a stone causing his death. X उसको इतना मार देता है कि वाई की मौत हो जाती है, ठीक है। क्या एक्स ने जो है अपना डिफेंस किया है, ठीक है, यहाँ पे जो है इसका आंसर डी हो जाएगा, voluntary drunkenness of X is no defence, ठीक है। अब एक्स ने भी यहाँ पे ड्रंकनेस था, मगर जो है वॉलेंटरली आप जो है डिफेंस नहीं कर सकते कि किसी को जान से ही मार दोगे, तो इस तरीके से यहाँ पे बात की गई है, ठीक है। सेक्शन ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है an act under an act done under mistake of fact, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है? Okay, an act done under mistake of fact, इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा B, is a is a complete defence is in a criminal charge if done in good faith, ठीक है, एक कंप्लीट डिफेंस होता है जो मिस्टेक ऑफ फैक्ट जो जहाँ से जो सेक्शन चालू हो जाता है, कंप्लीट डिफेंस है in a criminal charge in good faith, good faith में कंप्लीट डिफेंस होता है। Okay, next question, यहाँ पे एक क्वेश्चन है, A offers B money to murder C. A offer देता है बी को, पैसे देता है कि आप सी का मर्डर कर दो। B does not murder C, B ने सी का मर्डर नहीं किया गया है, ठीक है। ए बी सी, ठीक है, ए बी को बोलता है मर्डर करो सी का, मगर बी नहीं करता। Instead of decided to steal C's imported car, वो बी जो है सी की कार को चोरी कर लेता है, ठीक है। During his interrogation B reveals his conversation with A the police, since B did not even attempt to murder C, which of the following is true. Interrogation के दौरान जो है बी पुलिस को बताता है कि ए के साथ मेरी ये बातचीत हुई थी, मगर मैंने जो है अटेम्प्ट टू मर्डर, अभी तक मैंने कोई अटेम्प्ट टू मर्डर नहीं किया गया है। तो इसमें जो है क्या होगा, इसके अंदर क्या होगा, ठीक है, इसके अंदर जो है इसका आंसर सी हो जाएगा। A is guilty of abetting murder, abetting B to commit murder, ठीक है, ए गिल्टी होगा अबेटिंग कमिट मर्डर, ठीक है, अटेम्प्ट नहीं किया जाएगा मगर अबेटिंग के लिए, अबेट के लिए जो है ए गिल्टी माना जाएगा, क्योंकि ए ने फिर भी उसको ऑफर दिया है, ठीक है, अबेट किया है। आगे क्वेश्चन है, which one of the following offence can be committed by a single person. इनमें से कोई सा भी जो ऑफेंस है सिंगल पर्सन के द्वारा किया जाता है। देखो भाई, कॉन्स्पिरेसी में दो बंदे चाहिए, गैंग रेप में तो कई बंदे चाहिए, डकैती में चाहिए, ठीक है, डकैती जो डकैती होती है उसमें भी पाँच चाहिए, ठीक है, अबेटमेंट में अकेला बंदा कर सकता है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। Okay, next question, A was found to have attempted suicide, ठीक है, ए को जो है सुसाइड करते हुए पकड़ा जाता है। A however was not successful, A successful नहीं होता। Investigation reveal that B had instigated A to attempt suicide. जब इन्वेस्टिगेशन की जाती है तो बी ने जो है ए को, बी ने ए को जो है इंस्टिगेट्स किया था, तो इसमें क्या माना जाएगा भाई, इसमें सिंपल सी बात है, आ, ए को जो है अटेम्प्ट टू सुसाइड के लिए लाइबल किया जाएगा और बी को जो है अबेटमेंट ऑफ सुसाइड के लिए लाइबल किया जाएगा। इसका आंसर ए हो जाएगा। इसमें लिखा है कि A shall be liable to be punished under the section 309 for attempt to suicide and B shall be liable to be punished for attempt for abetment for attempt to suicide, ठीक है, इसका आंसर ए हो जाएगा। Next question, A offers bribe to B who is a public servant, B refuses to accept the bribe, A is punishable with IPC, ठीक है, ए जो है रिश्वत देता है बी को और बी मना कर देता है, तो ए किसके लिए लाइबल किया जाएगा, ए किसके लिए लाइबल माना जाएगा, इसका आंसर बी हो जाएगा, सेक्शन 116, ठीक है, 116 के अंडर। नेक्स्ट है X an Indian abets Y, X जो है इंडियन है और वो अबे वाई को अबेट्स करता है an American citizen on telephone from Ajmer to murder P, ठीक है, जो अमेरिकन सिटीजन होता है, वो टेलीफोन से बोलता है और जो मर्डर करता है अजमेर में, कहाँ पे? अजमेर में, ठीक है। पी का पी का मर्डर करना है। And American citizen in America under which section of IPC X is guilty of abetment, ठीक है। अब जो है यहाँ पे, अब जो है, अब भाई एक्स ने मर्डर कर दिया, ठीक है, यहाँ पे कौन से सेक्शन के अंडर जो है माना जाएगा, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर इसका आंसर होएगा तुम्हारा 108 ए, 108 ए के अंदर। ओके, नेक्स्ट है A abets B to beat C. A B को बोलता है भाई सी को मारो, ए बी को बोलता है सी को मारो, और A reach the place where B is beating C, ठीक है। यहाँ पे ए पहुँचता है, देखता है कि बी सी को मार रहा है, तो ए क्या है, किसके लिए लायबल माना जाएगा, ठीक है, अबेट के लिए, ठीक है। इसका आंसर 114 है, क्या है 114, इसका आंसर हो जाएगा C. Next question, A instigate B, A instigates B to burn Z's house. A B को बोलता है कि भाई जेड का घर जला दो, और बी क्या करता है, sets fire to house and at the same time commits theft of property there, वो वहीं पे उसी समय चोरी कर लेता है। तो ए किसके लिए गिल्टी माना जाएगा भाई? ए जो है ओनली जो है अबेटिंग ऑफ जो है guilty of burning of the house, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा है, guilty of abetting theft, guilty of abetting the burning of the house, not, इसका आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा, C, guilty of abetting the burning of the house, only burning of the house के लिए गिल्टी माना जाएगा, नॉट थेफ्ट के लिए, ठीक है, क्योंकि थेफ्ट के लिए उसने बोला नहीं था। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, A instigates B to murder C who refuses to do so, A is guilty of, ठीक है। ए ने बी को बोला कि भाई सी का मर्डर कर दे, और अब बी जो है मना कर देता है, तो इसके क्या माना जाएगा, अबेटिंग टू कमिट मर्डर, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी, इसका आंसर हो जाएगा abetting to commit murder. Okay, इस तरह के क्वेश्चन थे। आई होप वीडियो अच्छी लगे लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि जो है इसमें आईपी दिल्ली judiciary में आपका जो है सब्जेक्ट बेस मतलब सेक्शन से रिलेटेड बहुत कम आएगा, अंदर से आएगा। इस तरीके से अगर आपको प्रैक्टिकली क्वेश्चन करने तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।